बिहार के गया में कोरोना से एक महिला की मौत होने के बाद एक बार फिर से बिहार में कोरोना का दहशत फिर से बरकरार होने जा रहा है। पूरे ऑल ओवर बिहार की बात कर ले तो 78 एक्टिव केस कोरोना के देखे जा रहे हैं, जबकि 24 घंटे के भीतर 9 जिले में 22 एक्टिव मरीज मिल गए हैं। साथ ही साथ सबसे चौंकाने वाला तो मामला ये है कि पीएमसीएच के डॉक्टर भी सबके चपेट में हैं। इन सब विषय पर बात करने के लिए हमारे साथ Patna के सिविल सर्जन श्रवण कुमार हमारे साथ मौजूद है और हम इनसे जानते हैं कि सर, कोरोना एक बार फिर से पैर पसारने जा रहा है, कैसा है ये 2020 और 23 के बीच का अंतर?
कुछ कुछ केस इधर बढ़ने लगा है। जो दो हज़ार सात ये कल कल के तारीख में सात तारीख को वो टोटल जो है तीन हज़ार नौ सौ बहत्तर केस का जांच किया गया था, जिसमें R T P C R एक एक हज़ार सात सौ दो है और रैपिड एंटीजन टेस्ट जो है बाईस हज़ार, ये मतलब ये दो हज़ार दो सौ सत्तर है। इन टोटल जो है तीन हज़ार नौ सौ बहत्तर है। उसमें जो है, इसको छोड़ दो, इसमें जो है वो अट्ठाईस केस मतलब पॉजिटिव निकला है, जिसमें एक केस जो है डबलिंग हो गया है, मतलब फॉलोअप वही पेशेंट कराया है। तो अभी टोटल केस कल के डेट में जो है आज रिपोर्ट आया है जो ट्वेंटी सेवन है, उसमें ट्वेंटी सेवन में Patna का ट्वेंटी फाइव है और आउटसाइड Patna जो है दो केस है। और अभी होम आइसोलेशन में सारे के सारे होम आइसोलेशन में हैं, जिसमें सिक्सटी फाइव जो है Patna के हैं, अलग अलग जगहों के सिक्सटी फाइव केस जो है होम आइसोलेटेड में है और तीन जो है आउटसाइड Patna के हैं। इस तरह से टोटल केस जो है, एक्टिव केस जो है अभी सिक्सटी एट है।
सर, बूस्टर डोज का भी जो मामला सामने आ रहा है वो बेहद चौंकाने वाला है। एक तरफ सैंतीस लाख के लगभग में बूस्टर डोज लेना था, लक्ष्य माना गया था, लेकिन सिर्फ ग्यारह लाख ही लोग बूस्टर डोज लिए हैं, तो तीस परसेंट के आसपास ही लोगों ने बूस्टर डोज लिया है। तो क्या यह किस तरह की लापरवाही मानी जाएगी?
इसमें तो मतलब आप लोग प्रिंट मीडिया के माध्यम से और इलेक्ट्रॉनिक मीडियम के माध्यम से सारे लोगों को मतलब ये बात मैसेज दिया जा रहा है, संदेश दिया जा रहा है कि वो वैक्सीन दिलाएं और प्रिकॉशन डोज जो थर्ड डोज है, जिसको बूस्टर डोज आप कह रही हैं, वो सरकार उसको प्रिकॉशन डोज कहता है, तो थर्ड डोज है वो दिलाएं, है ना। ऐसा है कि वो पेशेंट को मतलब हम लोग इन्फोर्स नहीं कर सकते, हम लोग मोटिवेट कर सकते हैं। और आपके माध्यम से हम आपको कहना चाहेंगे कि आप जो है इलेक्ट्रॉनिक मीडियम, प्रिंट मीडिया जो है मैक्सिमम आदमी को वैक्सीन्स के लिए उत्प्रेरित करें।
सर, एहतियात के तौर पर पेशेंट घबराए हुए हैं, तो किस तरह का एहतियात बरते कोरोना में?
जो कोविड प्रोटोकॉल है कि जब भी जाएं तो जब तक दवाई नहीं तब तक ढिलाई नहीं, मास्क लगाएं, ये इस तरह से काम जो है वो मतलब करना, बार बार हाथ धोएं, बार बार नाक में मुंह में अपना हाथ उंगली से नहीं साफ़ करें। अब ये जो प्रोटोकॉल नॉर्मल प्रोटोकॉल है उसको फॉलो करें। ऐसा देखा जा रहा है कि पेशेंट ठीक है, आपने बताया कि गया में एक डेथ हुआ है, है ना, लेकिन जैसे अभी यहाँ पर है कि पेशेंट जो है वो ट्वेंटी सेवन केस मिला है, लेकिन चार हज़ार के अथी पर। और सब के सब जो है मोर और लेस कोई ऐसा बहुत हल्का एसिम्टोमेट मतलब सिम्टोमेटिक है और सिम्टोमेटिक केस का ही लिया जा रहा है। तो हम लोग यही कहेंगे आप आप लोगों के माध्यम से कि जो कोविड प्रोटोकॉल को लोग फॉलो करें।
सर, एक डॉक्टर जो pmch देश बिहार का सबसे बड़ा अस्पताल है, उसके डॉक्टर अगर इसके चपेट में आ जा रहे हैं तो ये कि इसको आप कैसे देख रहे हैं सर?
सारे अस्पताल में ही केस आते हैं ना, और हमारी गर्दनी बाग में एक एएनएम जो है पॉजिटिव आ गए। हमारे गर्दनी बाग में एक, एक, एक नर्सिंग स्टाफ एक पॉजिटिव आया है। तो चूँकि सबसे वल्नरेबल पॉइंट तो अस्पताल ही होता है, तो इसलिए हम कहना चाहेंगे कि जो ही पेशेंट आए वो अपना मास्क में आए, प्रॉपर मास्क में आए और थोड़ा दूरी बना के रखें। भीड़ भाड़ जो है ओपीडी में बहुत ज़्यादा डॉक्टर्स को घेर करके नहीं बैठें, है ना। यही यही चाहेंगे कहना हम आपके माध्यम से।
सर, खान पान के तौर पर क्या लें?
पौष्टिक आहार लें, पानी ज़्यादा पिएँ, लिक्विड डाइट ज़्यादा लें, हाई प्रोटीन डाइट लें, है ना। हाई प्रोटीन डाइट में खाली जो है मांस मछली अंडा नहीं होता है, दूध भी होता है, दाल भी होता है, अच्छा होता है, सब हाई प्रोटीन डाइट है, है ना।
तो आपने देखा कि किस तरह से जो हमारे सिविल सर्जन हैं, जिन्होंने एहतियात के तौर पर बताया कि प्रोटीन डाइट ये सारा कुछ ले, साथ ही साथ जो कोरोना के प्रोटोकॉल हैं उसे फॉलो करें, डिस्टेंस सोशल डिस्टेंसिंग की बात इन्होंने कहा है, मास्क ले, सैनिटाइज़र का यूज़ करें, साथ ही साथ सोशल जो डिस्टेंसिंग का मेंटेन है उसे भी साथ साथ पूरा करें। और घबराने की बात नहीं, डरने की बात नहीं, एहतियात बरतें और बूस्टर डोज जिसे लेने से लापरवाही जो आम जनता बरत रहे हैं, बूस्टर डोज हॉस्पिटल में जाकर ज़रूर लें। ये आपकी भलाई और हम सबकी भलाई इसमें ही है। फिलहाल कितना ही, बने रहे kashish news के साथ। patna से अंकिता सिंह का स्पेशल रिपोर्ट।